जय Shri Ram I am doctor Manish Jaiswal. तो छत्तीसगढ़ में नीट 2024 के Counselling के से रिलेटेड जो पहला नोटिफिकेशन है ये आया हुआ है और ये cgdme की वेबसाइट पर नहीं आया है, ये Pandit JNM medical college Raipur की वेबसाइट पर अवेलेबल है, जिसमें यह बताया गया है कि नीट 2024 के माध्यम से ऑल इंडिया कोटा या फिर स्टेट कोटा के जो स्टूडेंट्स एडमिशन लेने वाले हैं उनको किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, कौन कौन सा बॉन्ड सबमिट करना होगा, इन सारी चीज़ों का प्रोफार्मा भी यहाँ पे अवेलेबल है, जिसके आधार पर आप इसे अभी देख सकते हैं। लेकिन इसमें से बहुत से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो अभी आपके पास उपलब्ध होंगे। कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं जिनको आपको Counselling के बाद, that means कि जब आपको अलॉटमेंट हो जाता है कोई पर्टिकुलर कॉलेज, तो वहाँ से आपको उसके बाद डॉक्यूमेंट बनवाना होता है। तो पहले से इन डॉक्यूमेंट्स को बनवा के रखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब आपको अलॉटमेंट हो जाएगा उसके बाद ही आप इन डॉक्यूमेंट्स को बनवाइएगा। चौदह अगस्त से ऑल इंडिया की Counselling चालू हो रही है और जैसा कि टेंटेटिव स्टेट के लिए जो डेट दिया गया था ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त है। इसका मतलब ये है कि बीस या इक्कीस अगस्त के आसपास या उससे पहले भी छत्तीसगढ़ की Counselling के लिए ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है ये आपको cgdme की वेबसाइट पर दिख जाएगा। छत्तीसगढ़ में जितने भी मेडिकल कॉलेज या डेंटल कॉलेजेस हैं उन सभी का अपना वेबसाइट है और यह नियम है कि वेबसाइट पे सारा इन्फॉर्मेशन इनको अपलोड करना होता है कि एडमिशन के लिए बच्चों को कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी at the time of admission, fees structure क्या होगा, ये सारी चीज़ें। तो आप इंडिविजुअली सिंपली सारे मेडिकल कॉलेजेस का नाम गूगल में सर्च करके, जो छत्तीसगढ़ में है उनकी मैं बात कर रहा हूँ, गूगल में सर्च करेंगे तो आप उनको वेबसाइट पर जा सकते हैं और विजिट करके आप खुद भी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं कि किस, अभी हालांकि सारे वेब मेडिकल कॉलेजेस ने या डेंटल कॉलेजेस ने लेटेस्ट 2024 के एडमिशन के लिए इन्फॉर्मेशन अपलोड नहीं किया है। ये सिर्फ पंडित जैन मेडिकल कॉलेज के वेबसाइट पर ये अवेलेबल है। तो सिंपली करना क्या है, तरीका आपको मैं बता देता हूँ। आप गूगल पेज पे जाएंगे, ये कोई भी कर सकता है, आजकल सबके पास स्मार्टफोन होता है। आप यहाँ पे सर्च में उस कॉलेज का नाम टाइप करेंगे, जैसे मैंने रिसेंटली किया था। cgdme की वेबसाइट पे अभी लेटेस्ट कोई नोटिफिकेशन नहीं है। जैसे पंडित जैन मेडिकल कॉलेज रायपुर की वेबसाइट पे चले जाइए, ये इनका ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल जाएगा। तो नया जो भी नोटिस है प्लस कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर आप इंटरेस्टेड हैं जानने के लिए अबाउट कॉलेजेस, है ना, बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं, तो ये सारा कुछ इसमें अपलोडेड रहता है, आप उसमें देख सकते हैं। एडमिशन प्रोसीजर वगैरह वो सारी चीज़ें हैं। और इस नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, MBBS programme admission procedure जो है ये 2024 के लिए। तो यहाँ पर रायपुर मेडिकल कॉलेज में पंडित जैन में दोनों तरीके से एडमिशन होते हैं, all India quota, central nominee और स्टेट कोटा, है ना। तो ऑल इंडिया कोटा और सेंट्रल नॉमिनी जो है, सेंट्रल नॉमिनी तो है ना सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है, राइट। ऑल इंडिया कोटा के लिए Counselling जो फोर्टीन ऑफ अगस्त से स्टार्ट होने वाली है, उसके माध्यम से जो अलॉटमेंट होगा उनके लिए भी सारी चीज़ें अपलोडेड हैं यहाँ पे, आपको किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी।
है ना, डॉक्यूमेंट लिस्ट है, एडमिशन प्रोफाइल, ये सब आपको डाउनलोड करना होगा, लेकिन तब जब आपको Pandit J N M medical college allot होता है तो। अगर इसके अलावा लाइक जैसे कोई दूसरा मेडिकल कॉलेज अलॉट हो रहा है तो आप उसकी वेबसाइट पर जाएंगे। लाइक फॉर एग्जांपल जैसे सिम्स का अलॉट होता है या राजनांदगांव अलॉट होता है या जगदलपुर अलॉट होता है, तो आप उसकी वेबसाइट पर जाके इन चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। तो जैसे हम लोग ये देखते हैं कि स्टेट कोटा के कैंडिडेट्स के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो ये पूरी डॉक्यूमेंट लिस्ट आपको आ जाएगी और ये at the time of admission लगने वाला है। Counselling में एडमिशन से पहले स्क्रूटनी का भी प्रोसेस होता है। स्क्रूटनी एक प्रकार का फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, जिसमें सिलेक्टेड जो कैंडिडेट हैं या जिनको अलॉटमेंट हुआ है उन कैंडिडेट्स को स्वयं आकर अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स के, सारे नहीं, कुछ डॉक्यूमेंट्स के फिजिकली वेरिफिकेशन कराना होता है, जांच करानी होती है कि कहीं उनके डॉक्यूमेंट में किसी भी प्रकार का कोई फेक या ऐसा फर्जी डॉक्यूमेंट तो नहीं है, तो वो प्रॉपर तरीके से चेक किया जाता है। स्क्रूटनी एडमिशन से पहले का प्रोसेस है और स्क्रूटनी सिर्फ अलॉटेड कैंडिडेट को करानी होती है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। सभी कैंडिडेट्स को नहीं करानी है जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया है, Counselling में पार्टिसिपेट किया है, सबको स्क्रूटनी की ज़रूरत नहीं होती है। स्क्रूटनी सिर्फ उनको ही कराना है जिनको फर्स्ट राउंड में कोई अलॉटमेंट मिला है, फिर इसके बाद वाली जो स्क्रूटनी होती है वो हम बाद में बात करेंगे। तो ये लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट है, जैसे कि एडमिशन प्रोफाइल आप यहीं से डाउनलोड करेंगे, अभी जैसे दिया हुआ था। अलॉटमेंट लेटर ये आपको cgdme द्वारा इशू किया जाएगा, ये एमसीसी लिखा हुआ है, मेडिकल Counselling कमेटी। छत्तीसगढ़ में जो मेडिकल की Counselling है वो छत्तीसगढ़ डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन के माध्यम से होता है। तो वो अलॉटमेंट लेटर प्लस आपका नीट का जो एडमिट कार्ड है वो आपको लगेगा। रैंक लेटर या रिजल्ट जो भी nta ने इशू किया है आपका फाइनल जो रिजल्ट है, क्योंकि इस बार रिजल्ट जो है दो बार बदला गया है तो पुराने रिजल्ट नहीं लगेंगे। जो फाइनल रिजल्ट है जिसको आपने Counselling के समय सबमिट किया था, Counselling में पार्टिसिपेट करने के लिए सबमिट किया था, जिसके आधार पर आपको अलॉटमेंट मिला है, वो रिजल्ट आपको साथ में रखना है। टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट सबके पास रहती है। अब ये जो पासिंग सर्टिफिकेट है कई जगह पे अलग अलग अगर दिया जाता है तो अदरवाइज़ उन बच्चों के लिए जिनको सिर्फ ट्वेल्थ की मार्कशीट मिली है तो सिर्फ ट्वेल्थ की मार्कशीट से ही काम चल जाएगा, अलग से पासिंग सर्टिफिकेट की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट, तो जो ट्रांस टीसी जो है और character certificate most of the schools में आपको एक साथ में मिलता है। अलग से भी आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट अपने स्कूल से प्राप्त कर सकते हैं, आपने किया होगा तो वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके पास होगा। इसके अलावा माइग्रेशन जो सर्टिफिकेट है ये उन बच्चों को स्पेशली लगता है जो पहले से ही किसी कॉलेज में दूसरे यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले चुके हैं, या जिन्होंने पहले से कोई फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का कोई दूसरा कोर्स किया हुआ है तो कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में। जो आयुष यूनिवर्सिटी वाले हैं, ये चीज़ ध्यान देंगे कि यदि आप आयुष यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से ही कोई कोर्स कर रहे थे तो उस केस में आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, राइट। इसके अलावा डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सबको, सॉरी, कास्ट सर्टिफिकेट एप्लीकेबल सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट्स को लगेगा जो S T, S C, O B C हैं, सिर्फ उनको ही कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। अनरिजर्व के लिए कोई कास्ट सर्टिफिकेट अलग से नहीं आता है। फिर अब बात करते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सबको लगेगा, है ना, जो छत्तीसगढ़ के निवासी हैं ये इसको सबको लगेगा डोमिसाइल सर्टिफिकेट। यदि आप प्राइवेट कॉलेज की मैनेजमेंट सीट्स के लिए जा रहे हैं तो उस केस में आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
देन फिर आपका इनकम सर्टिफिकेट है ना, ये with in last three year का है, ओबीसी के लिए है ये सिर्फ, है ना। ये आय प्रमाण पत्र सिर्फ ओबीसी को देना होता है, एसटी और एससी कैंडिडेट्स के लिए कोई इनकम सर्टिफिकेट का क्राइटेरिया नहीं है। इसके अलावा अगर किसी आप विशेष कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, लाइक फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं या फ्रीडम फाइटर हैं, है ना, या फिर सैनिक कोटा से हैं, तो वो सर्टिफिकेट लगेगा। ईडब्ल्यूएस वालों को ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट। रूरल बॉन्ड सर्विस, अभी आप दूसरे पेज पे अगर आप जाते हैं, जैसे हम आ जाते हैं, तो ये बॉन्ड का फॉर्मेट वगैरह भी दिया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। एडमिशन प्रोफाइल डाउनलोड करना है, एंटी रैगिंग ये सबको फिल करना है, ये जो service bond format, course breakage और एफिडेविट के आपने जितने भी डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जेन्युइन है, किसी भी प्रकार का कोई फेक या फर्जी डॉक्यूमेंट नहीं है। तो उसमें अगर आप देखेंगे, है ना, यहाँ आ जाइए, तो रूरल सर्विस बॉन्ड जो रहता है कि एमबीबीएस कंप्लीट करने के बाद, इंटर्नशिप कंप्लीट करने के बाद आपको दो साल ग्रामीण सेवा क्षेत्रों में, ऐसा बोला जाता है कि ग्रामीण क्षेत्र, बट डीएचएस के माध्यम से आपको पोस्टिंग दी जाती है और कहीं भी ये पोस्टिंग हो सकती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ग्रामीण क्षेत्र में ही हो। तो वो बॉन्ड सर्विस भी आपको देना है। डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड आपको देना है कि किसी भी कारण से यदि आप कॉलेज छोड़ देते हैं, आपको छोड़ना पड़ता है, तो उस केस में भी आपको कुछ फाइन लगेगा, इस पर अपन डिस्कशन करेंगे। मेडिकल फिटनेस ये आपका वहीं पर बन जाएगा जब आपका अलॉटमेंट होगा। अलॉटमेंट के बाद जब आप एडमिशन के लिए जाएंगे तो जिस भी मेडिकल कॉलेज में आपका अलॉटमेंट होता है वहाँ पे आप एडमिशन मेडिकल सर्टिफिकेट या मेडिकल फिटनेस बनवा सकते हैं। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट मेडिकल बोर्ड से इशू किया गया भी चलेगा, बट मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप अलॉटमेंट के बाद ही सेम मेडिकल कॉलेज से ही आप मेडिकल फिटनेस बनवा लीजिए। पहले से बनवाने का कोई सेंस नहीं बनता है, क्योंकि अभी आपको पता नहीं है कि एग्जैक्टली आपको कौन सा कॉलेज अलॉट होने वाला है, उन सब में आपको मेंशन करना होता है। इसके अलावा self attested photo copy of Aadhaar card और अदर कोई भी आईडी कार्ड है, तो ये सारी चीज़ें, है ना। एक सेट फोटो कॉपी ऑफ अबो, ये जितने भी डॉक्यूमेंट हैं इनका पूरा एक सेट बनवाना है आपको, और इसी क्रम में इसी सीरियल नंबर में आपको अरेंज करना है जो यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं जैसे फ़ीस स्ट्रक्चर की, तो अभी पिछले कुछ सालों से छत्तीसगढ़ के सभी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस सेम है, पचास हज़ार फिफ्टी थाउजेंड फ़ीस है, जो दो पार्ट में जनरली स्प्लिट होता है। आ, इसमें भी आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि किसके नाम से आपको डीडी बनवानी है, डिमांड ड्राफ्ट किस नाम से बनवाना है। तो ऐसा नहीं कि हर कॉलेज के लिए आप सेम करें। ये फ़िलहाल Pandit JNM medical college Raipur के लिए दिया हुआ है। यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड का डिमांड ड्राफ्ट आपको dean PT JNM medical college Raipur और टेन थाउजेंड का है डीन पीटी जे, दो अलग अलग बनवाना है, सेम है ना। तो इसमें फ़ीस जो है फिफ्टी थाउजेंड ही रखी गई है। इसका मतलब यह है कि जब पंडित जेएनएम मेडिकल कॉलेज की फ़ीस पचास हज़ार है तो बाकी और कॉलेजेस जो हैं यहाँ पे गवर्नमेंट, उनकी भी फ़ीस पचास हज़ार ही होने वाली है। फ़ीस इस साल नहीं बढ़ाई जाएगी। हम लोग अगर वापस आ जाते हैं यहाँ पे, तो आप ये चीज़ देख लीजिएगा, जो सर्विस बॉन्ड का फॉर्मेट है, है ना, ये इस तरीके से फॉर्मेट आपको मिल जाएगा, इसको आपको डाउनलोड करना है और नोटरी से ये बॉन्ड आपको बनवाना होता है दो सौ पचास रुपये के स्टाम्प पे। सारी चीज़ें क्लियरली मेंशन रहते हैं कि किसको क्या और कितने रुपए के स्टाम्प पे करना है। तो जो चीज़ यहाँ पर मेंशन है, मैं फिर से रिकमेंड करूँगा कि आप जब भी जो भी कॉलेज आपको अलॉट होता है उस कॉलेज की वेबसाइट से ही फॉर्मेट डाउनलोड करें, है ना, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा।
तो ये आपको सर्विस बॉन्ड है है ना, एमबीबीएस कंप्लीट करने के बाद वो बॉन्ड आपको पूरा करना होता है। यदि किसी कारण से आप नहीं करते हैं, ठीक है, और तो उस केस में आपको, है ना, बॉन्ड, ये सर्विस है, डिसकंटिन्यूएशन था, let me सी, सभी प्रवेशित अभ्यर्थियों के लिए है, चाहे आप ऑल इंडिया के माध्यम से आ रहे हो या स्टेट कोटा के लिए आ रहे हो, ठीक है। जस्ट let me check, क्योंकि दो अलग अलग बॉन्ड हैं, एक तो सर्विस बॉन्ड है और एक ब्रेकेज बॉन्ड है, है ना। तो ये सर्विस बॉन्ड है, मतलब ग्रामीण सेवा के लिए आपको जाना है, उसके लिए है। तो अगर आप नहीं जाते हैं ग्रामीण सेवा, मतलब एमबीबीएस कंप्लीट करने के बाद, तो उस अवस्था में आपको, अगर आप आरक्षित श्रेणी से हैं तो 20 लाख रुपए, मतलब ओबीसी, एसटी और एससी श्रेणी से हैं तो 20 लाख रुपए का आपको फ़ाइन देना पड़ेगा। और अगर आप अनारक्षित अनरिजर्व श्रेणी से हैं तो 25 लाख रुपए आपको देना पड़ेगा। ये कंडीशन है। सेम यही चीज़ आपको देखने को मिलेगा डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड में भी, कि किसी रीज़न से अगर आपने कोर्स बीच में छोड़ दिया है, है ना, अब रीज़न इसमें मेंशन है, आप आराम से पढ़ सकते हैं। तो इस केस में भी आपको, है ना, वसूली की जाएगी, ये सारी चीज़ें इसमें लिखा हुआ है। तो इसको आपको फ़ाइन देना पड़ेगा, मतलब कॉलेज भी आप, है ना, छोड़ नहीं सकते हैं और ये सारी चीज़ें आपको नोटरी करा के देनी होंगी, राइट। इसमें भी ये मेंशन है कि बॉन्ड का मैं पालन करूँगा, लाइक ये सारी चीज़ें, है ना। बंध पत्र की राशि रुपए, है ना, वसूली की जाएगी, जो भी बॉन्ड का है, होता है, तो ये बॉन्ड की राशि आपसे वसूल ली जाएगी, जो 25 लाख रुपए होता है अनरिजर्व के लिए और ओबीसी, एसटी, एससी के लिए होता है बीस लाख रुपए। इसको भी दो सौ पचास रुपये के स्टाम्प पे ही आपको नोटरी से सत्यापित कराना होगा। तो ये चीज़ें हैं और नोटरी में जब आप जाएंगे तो ये सारा वो कंप्लीट बना के आपको दे देते हैं। इसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स लगता है आप आराम से इसको पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। किसी प्रकार का कोई दिक्कत होता है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए, है ना। ये आपको कंप्लीट, ये नोटरी से बनवाना होता है और आपको अलॉटमेंट के बाद ये करवाना है, पहले से करवा के नहीं रखना है क्योंकि पहले से क्लियर नहीं है। और इसके अतिरिक्त, है ना, मैंने जैसे बताया आप लोगों की सभी जो मेडिकल कॉलेजेस हैं इनकी अपनी वेबसाइट है, आप वहाँ पे विजिट करके आप देख सकते हैं। जैसे ये पंडित जैन मेडिकल कॉलेज का है, तो इसी तरीके से जो दूसरे होते हैं, लाइक जैसे प्राइवेट का हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, तो प्राइवेट में रावतपुरा सरकार मेडिकल कॉलेज ये नया खुला हुआ है, इस पर चले जाते हैं और इसमें आप देखेंगे तो इनकी वेबसाइट है और 150 सीटों पे यहाँ पे एडमिशन लिया जाएगा, है ना, 150 प्राइवेट जो सीटें हैं 150 सीटों पे लिया जाएगा। तो इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, हालांकि मैंने एक बार क्रॉस चेक किया है इसको, अभी लेटेस्ट 2024 के लिए फ़ीस वगैरह इन्होंने रिवील नहीं किया हुआ है, बट जल्द ही आ, मुझे ऐसा लगता है कि counselling प्रारंभ होने से पहले ही इनकी फ़ीस स्ट्रक्चर सारी चीज़ें भी आ जाएंगी और जिसको हम लोग आपसे डिस्कशन करेंगे। So that's all for this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.